ऐसी बनी बनाई बातें बड़े बड़े वचन दे देते हैं। पंद्रह लाख वाला जुमला। ये सरकार पूरे पूरी हिल गई है। चुनाव पंच को ईवीएम वीवीपैट अपना लेके गांव-गांव घूमना पड़ा है अभी। अरे मशीनों से ले जाते हैं अभी। छप्पन की छाती है ना यदि, तो MODI जी बैलेट से चुनाव करके दिखाए। ये बार जो बैलेट पेपर यदि आ गया तो MODI शाह अपना बिस्तरा बांध के वापस गुजरात चले जाएंगे। बैलेट नहीं आया, ईवीएम रहा ना, तो राहुल गांधी कभी भी पीएम नहीं बन पाएंगे।
नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। ईवीएम का मुद्दा लगातार बढ़ता चला जा रहा है और हमारे साथ एक शख्स मौजूद हैं जो गुजरात से आते हैं, अ, जो गुजरात से हैं, अतुल पटेल इनका नाम है। तो ईवीएम को लेके लगातार सवाल खड़े हो रहे हैं कि ईवीएम में जो धांधली की जाती है उससे सरकार अब सत्ता पे आ रही है और बैलेट पेपर से अगर चुनाव हो जाए तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। सर जो हैं खुद एक लाइव हैकिंग करके दिखाते हैं ईवीएम की, लगातार उन्होंने दो तीन बार कई जगहों पर करके दिखाई है। सर क्या लगता है ईवीएम सच में धांधली कर सकता है या ईवीएम को सच में हैक किया जा सकता है?
यदि ईवीएम और वीवीपैट में गड़बड़ी नहीं होती तो MODI जी बैलेट पेपर ला देते। और MODI जी जो हिसाब से पिछले बहुत चुनावों से जीत रहे, जनता नहीं पूरे देश को मालूम है कि ईवीएम की धांधली से जीत रहे हैं। और हम तो गुजरात से है तो हमें ज़्यादा पता है कि चुनाव में माहौल क्या होता है, गुजरात के बेरोजगार कितने रोड पर है, शिक्षक कितने रोड पर आंदोलन कर रहे, पाटीदार युवाओं आंदोलन कर रहे थे, दलित समाज आंदोलन कर रहा था, फिर भी भारतीय जनता पार्टी ने सरकार कैसे बनाई। और चौदह युवाओं को गोलियों से, दस नौ युवाओं को गोलियों से उड़ाया था आरक्षण आंदोलन के दौरान। मैं खुद पाटीदार समाज से आरक्षण आंदोलन में जुड़ा था। वो टाइम पे हम हमारी मांग कर रहे थे आरक्षण की, शिक्षित बेरोजगारों को प्रॉब्लम था तो आंदोलन नहीं करने देते थे, धारा 144 लगा देते थे। और जब हमने, अ, 25 दिसंबर को जीएमडीसी ग्राउंड पर बड़ी रैली की, तब ये लोगों की गादी हिल गई और बाद में आदेश देना, आदेश देके गोलियों से उड़ाया। तो ऐसे लोगों को कैसे वोट दे सकते? किसानों को गोलियों से उड़ाया, छः नौ किसान पुत्रों को हमारे। तो ये बिल्कुल मशीनों से जीते हैं। गुजरात में ऐसा कोई माहौल ही नहीं था सत्रह में, फिर भी जीत गए।
आप लोग, अ, लगातार लाइव हैकिंग करके दिखा रहे हैं, लेकिन इससे सरकार पे कुछ दबाव बनता हुआ नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि सरकार को लग नहीं रहा कुछ फर्क पड़ रहा है इस चीज से।
अरे ऐसी बात नहीं है, सरकार पूरे पूरी हिल गई है। चुनाव पंच को ईवीएम वीवीपैट अपना लेके गांव-गांव घूमना पड़ा है। अभी नहीं हिले तो चुनाव के इतने तीन चार चार चुनाव डिक्लेयर नहीं उसके पहले कभी आते जमीन पे नहीं आया आज तक, तो अभी क्यों आ गए? और दूसरी बात, हिल नहीं गई है तो जब तक यूट्यूब पे या फिर कोई भी वीडियो आप डालते हो, आप तो मीडिया के माध्यम से डालते हो, तो उसके अंदर नोटिफिकेशन आ जाता है कि हमारे ईवीएम में ये नहीं होता है, वो नहीं होता। तो इतने साल तक नहीं दिया, आज क्यों दिया? क्योंकि डर है।
लेकिन इसके बाद भी दावे वादे कर रहे हैं कि 400 पार लेके आएंगे, चाहे आप ईवीएम हैक करके दिखाएं, क्या कर
अरे हाँ, ईवीएम हैकिंग का हम मामला नहीं बोल रहे, हम ऐसा बोलते हैं मैन्युपुलेशन। मैन्युपुलेशन मतलब गड़बड़ी। ये प्रोग्राम का मामला है, ये सॉफ्टवेयर का मामला है। वीवीपैट के अंदर जो प्रोग्राम लगा हुआ होता है उसमें गड़बड़ी हो सकती है, ऐसा हमने to the point live demo करके हजारों लोगों के सामने बताया है 10 से 12 बार, और अभी भी हम पूरे देश में बताने जा रहे हैं कि भाई ऐसा भी हो सकता है। आपको पर्ची दिखाती है, आप बटन दबाते हो पर्ची भी दिखती है, लेकिन जो काला कांच है, मिरर ग्लास कर दिया है लोगों ने ट्रांसपेरेंसी की वजह, तो वो काले कांच के पीछे कैसे चिट्ठी बदल जाती है, कैसे वोट बदल जाता है, और वो वीवीपैट का जो कंट्रोल पैनल में नोट किया जाता है, वो जो छपता है वही किया जाता है, दिखाया जाता है। तो ऐसे मैनिपुलेशन कर देते हैं। और आपने भी ये हमारी वीडियो बताई थी तो हमने लाइव डेमो दिया है। तो आज पूरे हिंदुस्तान का नागरिक जाग चुका है, ये लोगों का कोई हथकंडा चलने वाला नहीं है। ये बार जो बैलेट पेपर यदि आ गया तो MODI शाह अपना बिस्तरा बांध के वापस गुजरात चले जाएंगे।
आप भी गुजरात से आते हैं और MODI जी भी गुजरात से आते हैं, तो सवाल यही उठता है कि मतलब आप भी गुजरात से ही आते हैं, तो फिर <laughs> कैसे आप उनका एकदम विरोध कर रहे हैं, लाइव हैकिंग दिखा रहे हैं जगह-जगह जाके?
देखो, गुजरात को MODI से मत जोड़ो। गुजरात महात्मा गांधी का गुजरात है, जिसने साबरमती के संत ने ये अंग्रेजों को भगाया था, भारत में ऐसे आज़ादी दिलाई थी। तो हम वही गुजराती है जो सरदार पटेल पाँच सौ बासठ रजवाड़ा एक किया था और अखंड भारत बनाया था। वो भूमि के हम सपूत है। तो हम आज ये देश को बर्बाद करने वाले लोगों को हटाने के लिए गांधी सरदार की तरह मैदान में आए हैं और हटा के रहेंगे।
लेकिन MODI जी की गारंटी है ना, उनकी गारंटी पे तो सभी विश्वास करते हैं कि हर चीज उन्होंने कर दिखाई है।
अरे आपको गारंटी की बात करूं ना, MODI जी को मैंने 2013 में सुना था भाषण में, चुनाव में, कि गुजरात में मैं 50 लाख मकान बनाऊंगा गरीब जनता के लिए। लेकिन एक साल बाद जब रिपोर्ट आया हमारे अग्रिम अखबार में, गुजरात में अट्ठाईस हजार मकान एक साल में सिर्फ बना। मैं सिविल इंजीनियर हूँ, टेक्निकल आदमी हूँ, मैंने उसके अंदर ज्वाइंट किया कि भाई एक साल में इतना बना तो 50 लाख बनने में कितना साल लगेगा। 178 साल 6 महीना लगे, तभी इतने मकान नहीं बना सकते MODI जी, आज तक नहीं बने। और दूसरी बात, धोलेरा सर का प्रोजेक्ट की बात की थी कि मैं शांघाई बनाऊंगा धोलेरा को और पूरे वर्ल्ड में उतना बड़ा बना दूंगा, लेकिन आज तक धोरे-, धोलेरा के अंदर एयरपोर्ट नहीं बना और उसमें कोई अच्छी इंडस्ट्री या कुछ आया नहीं। ऐसी बनी बनाई बातें बड़े बड़े वचन दे देते हैं, 15 लाख वाला जुमला, वो बहुत सारे वचन है ऐसे, 2 करोड़ रोजगार, ये सब फेंकने की बात है।
अगर रोजगार की बात करें तो वो व्यापारी आदमी होते हैं जो गुजरात से आते हैं, कहते जाते हैं कि व्यापार करते हैं, अपना बिजनेस करते हैं, तो वही वो कह रहे हैं ना कि आत्मनिर्भर बनिए, अपना खुद बिजनेस खोलिए।
<laughs> अरे मैं बोलता हूँ बिजनेस हर कोई बंदा नहीं कर सकता, जिसके पास फाइनेंस होता है, करोड़ों रुपया होता है। क्योंकि ये लोगों ने क्या किया, सिर्फ दो प्रतिशत उद्योगपतियों के हाथ में पूरा सब सौंप दिया। जैसे गौतम भाई ADANI है, मुकेश भाई अंबानी है, ADANI अंबानी, ये सब के हाथ में दे दिया है। तो छोट मोटे या बेचारा पच्चीस तीस लाख इन्वेस्ट करके बिजनेस क्या करवाएगा? ये बड़े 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 बिग बुल है, हमें नहीं धंधा करने देंगे। तो आज गुजरात का युवा की परिस्थिति है, देखो मैं गुजराती हूँ, मेरा बच्चा भी पढ़ने के लिए मैंने यूके भेजा क्योंकि वहाँ जाके कुछ सेटल हो जाए। आज एयरपोर्ट पे, सरदार पटेल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे हजारों की संख्या में युवा हर रोज विदेश जाते हैं। कनाडा जाता है, न्यूजीलैंड जाता है, ऑस्ट्रेलिया जाता है, यूके जाता है, AMERICA जाता है। क्यों जाता है? गुजरात में रोजगारी नहीं है। रोजगारी लेने के लिए पैसा कमाने लेके वहां जाते हैं।
और अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस की बात की जाए जो ईवीएम को लेकर लगातार हो रही हैं, उसमें ये भी बताया जा रहा है कि अगर विदेशों तक में ईवीएम से चुनाव नहीं हो रहे हैं तो भारत में क्यों हो रहे हैं?
भारत में इसीलिए ही हो रहे हैं, धांधली करनी है ये लोगों को। यदि सुब्रमण्यम स्वामी जो बीजेपी से जुड़े हैं वो भी बोल रहे हैं कि ईवीएम से ये हो सकता है, वो भी MODI जी के खिलाफ बोले। अभी राज्यपाल सतपाल मलिक जी जो बीजेपी से बिलोंग्स थे वो भी बोले कि पुलवामा में ऐसा हुआ है वैसा हुआ, और वो भी बोल रहे कि घपला करके ये लोग जीतते हैं। मैं खुद नहीं, भाजपा के लोग भी बोल रहे हैं अभी तो, और पूरा देश आज मान चुका है। और एक बड़ी बात बताऊँ आप कि हमारे गुजरात में दो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी बनाया MODI साहब ने, बराबर तीन हजार करोड़ का खर्चा करके, लेकिन सरदार पटेल स्टेडियम का नाम भी नरेंद्र MODI ने मिटाया। और मुसोलिनी हो, कर्नल गद्दाफी हो, सद्दाम हुसैन है, ऐसे जो लोग थे ना तानाशाह, वो अपने जीते जी स्टेडियम यार वो एयरपोर्ट का नाम अपने नाम पे करते थे। ऐसे MODI जी ने किया है। तानाशाह की ये निशानी है। देश को आज समझना पड़ेगा कि अखंड भारत के निर्माता को पहले गृह मंत्री जिसने आज़ादी के लिए सूट बूट छोड़ के लड़ा, उसका नाम मिटा दिया और स्टेडियम पे उसका नाम रख दिया।
तो मतलब देश अभी तक समझ नहीं पाया है क्या कि MODI जी जो है वो धांधली करके जीतते हैं, फिर भी उन्हीं को वोट जाता है।
अरे मशीनों से ले जाते हैं। अभी छप्पन की छाती है ना यदि, तो MODI जी बैलेट से चुनाव करके दिखाए। अभी तीन राज्यों का चुनाव हो ना, इसमें से एक राज्य ले ले, छत्तीसगढ़ हो, मध्य प्रदेश हो या राजस्थान, या फिर गुजरात को ले ले। सत्रह सीट CONGRESS को आई और एक सौ छप्पन लेके आए।
लेकिन जहां CONGRESS की सरकार बनी वहां ईवीएम में धांधली नहीं हुई है क्या?
मैडम ऐसा होता है कि चोर होता है ना, बहुत बड़ा होशियार होता है। डाका डालने जाता है ना तो लाइन सर सब घर में डाका नहीं डालता है। जो अच्छा घर दिखेगा ना, जिसमें बहुत सारे पैसे मिलेंगे, जवाहर मिलेगी, ऐसे घर में डाका डालता है। तो ये लोग क्या करते, सभी जगह डाका डालने की उसकी दानत नहीं रहती है। वो समझते हैं कि दो तीन स्टेट दे दो तो CONGRESS भी और कॉन्फिडेंस में आ जाए और हम जीतेंगे, हम जीतेंगे, हम यात्रा करके जीत जाएंगे, ऐसा सोच में घमंड में आ जाए CONGRESS और CONGRESS फिर दूसरी जगह पे हार जाए।
तो राहुल गांधी भी न्याय यात्रा में वि- अ, मतलब व्यस्त हैं, उनको उनको ये नहीं लगता कि ईवीएम के खिलाफ आवाज उठानी चाहिए, कुछ आंदोलन करना चाहिए, उनको भी जमीनी स्तर पे आना चाहिए आप लोगों के साथ?
मैं तो ऐसा सोचता हूँ, राहुल जी जब भारत जोड़ो यात्रा पार्ट वन किया तब भी उसको पैरेलली बैलेट के लिए साथ में लड़ना था और आज भी चल रही है ना, तो आज भी राहुल जी को बैलेट पेपर की मांग के लिए आना चाहिए। यदि वो नहीं आएंगे तो पूरा देश या पूरा CONGRESS के कार्यकर, देश भर में करोड़ों कार्यकर मायूस हो जाएंगे, क्योंकि CONGRESS का कार्यकर पीएम बनना देखते हैं राहुल, राहुल गांधी को। लेकिन यदि बैलेट रहा ना, बैलेट नहीं आया, ईवीएम रहा ना, तो राहुल गांधी कभी भी पीएम नहीं बन पाएंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो इनका साफ तौर पर यही कहना है कि अगर ईवीएम रहा तो राहुल गांधी कभी भी पीएम नहीं बन पाएंगे, क्योंकि ईवीएम में धांधली करके ही सरकार सत्ता पर आती है। और वहीं दूसरी तरफ ये भी कह रहे हैं कि अगर न्याय यात्रा चला रहे हैं, न्याय यात्रा कर रहे हैं राहुल गांधी जी, तो ईवीएम का भी मुद्दा उसमें उठाना चाहिए कि बैलेट पेपर से ही चुनाव होने चाहिए। अब सवाल यही है कि लोकसभा चुनाव जो नज़दीक आ रहे हैं उसको लेके क्या ईवीएम से चुनाव होंगे या बैलेट पेपर से चुनाव होंगे, उसमें आप अपनी राय ज़रूर।